पढ़ेंगे डाइरिया के बारे में डाइरिया होता क्या है डाइरिया को हिंदी में बोलते हैं दस्त ठीक है किसी को दस्त लग गया तो वो क्या होता है हमारा इंगलिस में डाइरिया बोलते हैं उसको तो इस कंडिशन में होता है क्या है जो पानी होता है वो क्या होता है फ्रिक्वेंटल लगाता है बहार निकलता रहता है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं डाइरिया बोलते हैं या उस कंडिशन को हम क्या बोलते हैं डाइरिया बोलते हैं डाइरिया में भी कौश्ट सबसे इंपोर्टेंट होता है इसके वज़े से इंडिया में लाकों बच्चे मर भी जाते हैं है तो पहले जवाने में ज़्यादा होता है अब तो मतलब ज़्यादा यह ORS आने लगा है तो उसकी में प्रोसेस आगे बताऊंगे कि ORS होता क्या है the person suffering from diarrhea should be given a solution of sugar and salt मतलब जिसको diarrhea होता है तो उसकी कमी को पूरा करने के लिए मतलब हमारे water में क्या होता है sugar और salt present होता है वो क्या होता है बाहर निकल जाता है तो उसकी कमी को पूरा करने के लिए हमें यह चीज दुबारा अंदर डालने पड़ीगी तो हम इसका क्या करेंगे sugar और salt का solution बनाएंगे clean water के साथ और हम इसे दिन में कई बार पिएंगे ठीक ह तो the dehydration of a body can be prevented during diarrhea तो dehydration को हम कैसे prevent कर सकते हैं during diarrhea by giving oral rehydration solution oral rehydration solution को हम क्या बोलते हैं ORS मतलब oral rehydration solution regularly to the patient तो इसमें बोला गया है हम dehydration को prevent कर सकते हैं कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं? ORS solution देने के लिए ORS solution में जातर क्या present होता है? sugar और salt present होता है हम इसको क्या करते हैं? clean water में डालते हैं और इसको दिन में कई बार लेते हैं जिससे हमारा जो diarrhea है वो सही हो जाता है ठीक है? ये एक तरह के disease है बहुत important है और इसको जल से जल हमें सही करना होता है नहीं तो हमें जार सरी जो है अस्वस्त महसूस होगा बहुत कमजोर हो जाएंगे या हम मर भी सकते हैं ठीक है? अब हम बढ़ते हैं अपने next topic